ऐसी हैरत अंगेज चीजें आपने आज से पहले कभी नहीं देखी होगी तो तैयार हो जाओ हैरान होने के लिए। ये सैंड सर्फिंग भी बहुत गजब की चीज है। मतलब आप वीडियो में देख सकते हो ये बंदी इसे करते करते जो नीचे गिरी है वह देखकर तो मेरी हँसी नहीं रुक रही है। आपको कैसे लगा ये वीडियो नीचे कमेंट में जरूर बताना। कुछ ऐसे दिखते हैं घोड़े जब उनकी खातिरदारी अच्छे से होती है। मतलब इसकी बॉडी में जितनी अच्छी मसल्स है उसकी एक परसेंट भी नहीं है मेरी बॉडी में, वो भी सालों की मेहनत के बाद। अब कुछ इस तरीके का दिखता है चाइना का ट्रैफिक। अगर आपको दिल्ली बेंगलुरु का ट्रैफिक ज्यादा लगता है तो इसे आप क्या कहेंगे। पूल के गेम के दौरान अगर किसी बॉल को क्लीन करने की नौबत आ जाए तो कुछ इस तरीके से इस काम को किया जाता है। मतलब बंदी ने बिल्कुल परफेक्ट तरीके से अपना काम किया है। लगता है ये बंदी सालों से फ्यूज चेक करने का काम कर रही है, तभी तो इसने इतने यूनिक तरीके से चेक करके इन फ्यूज में से एक डिफेक्टिव पीस निकाल ही दिया। ऐसे कहते हैं स्किल्स। मतलब बंदा जितनी स्पीड से अपनी लातें चला रहा है, अगर इनके सामने कोई आ गया तो अपना नाम भी भूल जाएगा। कुछ इस तरीके से बर्फ पर लैंड करवाए जाते हैं एयरक्राफ्ट्स एंटार्क्टिक रीजन में। मतलब ये देखने में जितना कूल है, इसे कर पाना उतना ही मुश्किल होता है। भैया ऐसे झटके मार मार के नूडल्स कौन बनाता है आखिर? मतलब नूडल्स बनाने की ये टेक्निक तो मैंने पहली बार ही देखी है। ये लोरियल पेरिस की वेंडिंग मशीन कमाल की है। मतलब इसमें से तो प्रोडक्ट्स भी ह्यूमन साइज के निकल रहे हैं, वो भी ऐसे विशाल बबल्स के साथ। भैया ये कौन सी मशीन है हार्वेस्टिंग की? ऐसी मशीन मैंने तो पहली बार देखी है। अगर आपको इस मशीन का नाम पता है तो कमेंट्स में बताएं। इसे कहते हैं स्किल्स। मतलब बंदा हर स्क्वायर को बिल्कुल सटीक तरीके का बना रहा है, वो भी एक जैसे रंगों से। ये क्या हो रहा है यहाँ? मतलब जिस बंदे ने छाता ओढ़ा हुआ है, बारिश भी सिर्फ उसी पर हो रही है। ये चल क्या रहा है? रेगिस्तान में भारी भरकम ट्रक वही चला सकता है जिसे इस काम का लंबा एक्सपीरियंस हो, वरना आप वीडियो में देख सकते हैं ये कितना रिस्की काम है। बच्चों को बेसबॉल खिलाने का ये अच्छा तरीका है। मतलब बंदा चेयर से बिना हिले अपने बेटे को बेसबॉल के लिए ट्रेन कर रहा है। इसे कहते हैं खतरों की खिलाड़ी। मतलब बंदी दो ऊंची चट्टानों के बीच में खड़ी होकर खुद को कॉफी सर्व कर रही है और सारी कॉफी हवा में उड़ने के बाद भी इसकी खुशी का ठिकाना नहीं है। ऐसे कहते हैं परफेक्ट एडिटिंग। मतलब वीडियो देखकर ऐसा लग रहा है जैसे ये बंदा अपने हाथों से हर चीज को कंट्रोल कर रहा है। भैया ये मशीन कमाल की है, इसने तो एक झटके में ही इस कंटेनर की लाइट को खोल दिया। वैसे ये शक्ल से भी काफी डरावनी मशीन है। काफी अच्छा काम कर रहे हैं ये लोग। इनके एफर्ट्स की वजह से अभी तक ना जाने कितनी नाला जो चुकी नादियों ने अपनी छवि वापस पाई है। पोलर रीजन में से होकर जाने वाली शिप्स में ऐसा सिस्टम होता है जो मोटी आइस शीट्स को भी पेपर की तरह काट देता है, जैसा आप वीडियो में भी देख सकते हैं। जिस हिसाब से मेरे घर वाले लहसुन खाते हैं, मुझे भी लगता है लहसुन साफ करने की ऐसी ही मशीन लानी पड़ेगी जो ऐसे एक झटके में अपना काम कर देगी। मैं आज तक काफी मॉल्स में गया हूं, पर आज तक मैंने ऐसा नजारा कहीं नहीं देखा। मतलब काफी बोरिंग है हमारे यहाँ के मॉल्स। नूडल्स को फ्राई करने का यह तरीका कमाल का है, पर यह सिर्फ एक एक्सपर्ट के बस की ही बात है। ऐसा कुछ घर पर ट्राई ना करें तो ही बेहतर होगा। वुड ब्लॉक्स को शेप देने की ये सालों पुरानी मशीन आज भी काफी अच्छे से अपने काम को करती है कैसे आप वीडियो में देख भी सकते हैं। इसे कहते हैं ओल्ड is gold. ये लोग इतने बड़े कंटेनर को लेकर तो जा रहे हैं, पर ये अगर रास्ते में मोड़ आया तो ये लोग क्या करेंगे, मुझे ये जानना है। ये बच्चों को इस तरीके से खेलते हुए देखना बहुत ज्यादा सेटिस्फाइंग लग रहा है, लेकिन ये बच्चे इसमें कितने परफेक्ट है वह तो आप वीडियो देखकर ही समझ सकते हो। इस तरीके से किया जाता है वुड कार्विंग, जो देखने में तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन इसे करना उतना ही ज्यादा मुश्किल है। आपकी एक गलती इसका पूरा खराब कर सकती है। मुझे समझ नहीं आता ये जेसीबी कितने कामों में यूज होता है। मतलब आप इस वीडियो में देख सकते हो इस जेसीबी से कितने आसानी से कैनाल बनाया जा रहा है, और वह भी एकदम परफेक्ट शेप में। अगर एडवेंचर करने का शौक आपको भी है तो ये जगह आपके लिए परफेक्ट रहेगी। कैसे, आप वीडियो में खुद ही देख लो। असली एडवेंचर का मजा तो यही है। ये रोड क्लीनिंग मशीन तो वाकई में बहुत अमेजिंग होती है। मतलब आप वीडियो में देख सकते हो ये कितनी स्पीड में और कितने परफेक्ट तरीके से रोड को साफ कर देती है। कितना आसान हो चुका है पूरे घर को पेंट करने का काम। पहले इसी काम में कई हफ्ते लग जाते थे, जिसे ये बंदा अकेला कुछ मिनटों में कर ले रहा है। भैया ये क्या चीज है? शक्ल इसकी बाइक वाली है, हरकतें इसकी साइकिल वाली है। आखिर ये है क्या? क्या सच में लकड़ी को इतने स्मूथ तरीके से काटने की कोई मशीन बनी है, या ये एडिटिंग का कमाल है? कमेंट्स में अपने विचार बताएं। गन्ने का जूस निकालने वाली मशीन की भी तरक्की हो गई। बस मैं ही हूं जो दस साल पहले जहां था अभी भी वहीं अटका है अपने ख्यालों में। ये डिवाइस काफी कमाल का है। मतलब आप इसे इस तरीके से पानी की बाल्टी में डालकर शावर का मजा ले सकते हैं। पहले तो मुझे ये लकड़ी के फट्टे लगे थे, पर ये तो गोल्ड बार्स है। आखिर इतने गोल्ड का करने क्या वाले हैं ये लोग? ये कार काफी कमाल की लगी मुझे। मतलब इसे बाहर से देखकर कोई बता ही नहीं सकता कि इसका बैक कौन सा है, फ्रंट कौन सा है। दोस्त हो तो इस गाड़ी जैसा जो ऊबड़ खाबड़ और इम्पॉसिबल रास्तों से भी मुझे आसानी से निकाल लाए। श्रेडर में चीजों को ऐसे कचुम्बर बनते देखना मुझे काफी सेटिस्फाइंग लगता है। क्या आप में से भी किसी को ऐसा लगता है?